नमस्कार, welcome to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ किसी भी देश में आप अगर देखो तो एक नया प्राइम मिनिस्टर, नया प्रेसिडेंट बनता है ना, तो पहले कम से कम तीन चार महीनों तक एक चमक रहती है नए पीएम की, नए प्रेसिडेंट की। उसकी काफ़ी जो गलतियां होती है वही माफ़ हो जाती है, अनलेस कोई लिज ट्रस वाली गलती कर दे, इकोनॉमी क्रैश कर दे, वो अलग बात है। मगर और तरफ से आप अगर देखो तो नए लीडर को यूजुअली काफ़ी एक अच्छा welcome मिलता है स्टार्टिंग के तीन चार महीनों में। Now Rishi Sunak ने रिसेंटली एक ऐसा स्टेप चल दिया है जिससे पहले दूसरे दिन में ही ना इनकी आलोचना शुरू हो गई है यूके इंडिया में। कई जो इनके सपोर्टर थे इंडिया में ये चौंक गए हैं, यूके में कई जो इनके सपोर्टर थे ये क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या ये आदमी एक प्रॉपर गवर्नमेंट चला पाएगा, नहीं चला पाएगा, क्योंकि ये पावर में आए और इन्होंने जो वो एंटी इंडिया मिनिस्टर थी ना यूके की, जो कहती थी कि इंडियन जाते हैं यूके में फिर ओवर स्टे करते हैं, फिर जो यूके में दंगे होते हैं वो भी इंडियन इमिग्रेंट की वजह से होते हैं, ये स्टेटमेंट देने वाली जो मंत्री थी जिनको बाद में इस्तीफा देना पड़ा, इनको Rishi Sunak ने वापस बना दिया है एक मिनिस्टर। और मैं जरा आपको यूके के लोगों का रिएक्शन दिखाना चाहता हूं कि वो लोग खुद कितना शॉक्ड हैं। इंडियन तो ऑब्वियसली शॉक्ड हैं कि ये तो हमने नहीं सोचा था कि ऐसा होगा, बट यूके के लोग भी शॉक्ड हैं कि सुएला ब्रेवरमैन जो कंट्रोवर्सी से घिरी हुई थी, जिनको रिजाइन करना पड़ा फोर्सफुली, इनको वापस लाया जा रहा है गिनती के कुछ ही दिनों में। तो यहाँ पर आप देख पाओगे अगेन ये जो ट्वीट्स आज के समय हो रही है यूके में, ऐसा नहीं है कि गुमनाम लोग कर रहे हैं। आप देखोगे पचास हज़ार लाइक्स हैं यहाँ पर ऑलमोस्ट, और यहाँ पे कहा जा रहा है कि ब्रेवरमैन की जो रीअपॉइंटमेंट करी गई है, ब्रेवरमैन अगर अगेन अगर आप भूल गए हो तो ये वही महिला है जो ये भी कह रही थी कि ब्रिटिश एम्पायर बड़ा महान था, मैं तो ब्रिटिश एम्पायर की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, ब्रिटिश एम्पायर के अंडर बहुत सी अच्छी चीज़ें हुई थी। तो ऐसे मंत्री की रीअपॉइंटमेंट करना जिसने भारत जैसे बड़े देश के साथ रिलेशंस ऑलमोस्ट यूके के बहुत ज़्यादा ख़राब कर दिए थे, जिसने बाद में रूल्स भी तोड़े ईमेल को लेकर, ऐसी मंत्री की रीअपॉइंटमेंट करना एक एट्रोसिटी है। एट्रोसिटी का मतलब आपको पता है, एट्रोसिटी होती है जुल्म करना किसी पर, अत्याचार हो रहे हैं, एट्रोसिटी की जा रही है। उन्होंने यही कह दिया कि यूके के लोगों पर अत्याचार किया जा रहा है ब्रेवरमैन को वापस लाकर। तो इनको वापस लेके आना ये कई लोगों को पच नहीं रहा। हालांकि यहाँ पर मैं ऐड कर दूं कि जो भी लोग यहाँ पे आलोचना कर रहे हैं Rishi Sunak की कि जी हम सोच रहे थे कि ये टाइनी बबल ऑफ होप आया है, मगर लगता नहीं है कि ये कोई होप है। और फिर एक आदमी यहाँ पर ट्वीट कर रहा है कि सुएला ब्रेवरमैन को वापस होम सेक्रेटरी बना देना सिर्फ कुछ ही दिनों बाद जब इनको फोर्सफुली रिजाइन करना पड़ा। क्यों? क्योंकि ये कानून तोड़ रही थी। ये अपनी प्राइवेट ईमेल आईडी से फेलो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं जो यूके में, उनको ईमेल भेजी थी, जबकि यूके में इंस्ट्रक्शंस हैं कि सरकारी ईमेल आईडी से ही आपको ईमेल भेजनी है ताकि एक प्रॉपर रिकॉर्ड हो सरकार के पास कि आपने क्या बात करी है बाकी एमपी से। तो ऐसे व्यक्ति को जिसने एक बार को भारत के साथ free trade deal almost cancel करवा दी थी, इन पर दुनिया भर के और आरोप लगे हैं, यूके के लोग भी ब्रेवरमैन को पसंद नहीं करते, ऐसी होम सेक्रेटरी को वापस पावर में लाना ये अपने आप में क्वेश्चन रेज करता है इंटेग्रिटी, कॉम्पिटेंस, प्रोफेशनलिज्म और सेंसिबल पॉलिटिक्स के ऊपर। तो Rishi Sunak की आलोचना ऑलरेडी आप देखोगे यूके में हर जगह स्टार्ट हो चुकी है। और मुझे जेन्युइनली यहाँ पर कहना पड़ेगा कि शायद Rishi Sunak ने एक बहुत बड़ा सेल्फ गोल कर लिया है पीएम बनते ही। ना मुझे पता है यहाँ पे आप एक क्वेश्चन पूछेंगे, मगर Rishi Sunak ऐसा क्यों करेंगे? क्या ये जानते नहीं है कि इंडिया में इतनी इतनी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है? इवन यूके के लोग काफ़ी हद तक गुस्सा हो जाएंगे अगर ब्रेवरमैन जैसी नेता को ये वापस सरकार में लेकर आते हैं। तो Rishi Sunak ने ये सब क्यों किया है? देखो, यहाँ पर जो एक्सप्लेनेशन यूके के जो पॉलिटिकल आप कह लीजिए ऑब्जर्वर कमेंटेटर दे रहे हैं वो ये है कि लिज ट्रस की सरकार गिराने में सुएला ब्रेवरमैन का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल था। यूके में आप देखोगे कई आर्टिकल्स में लिखा हुआ है कि ब्रेवरमैन ने जो स्टेटमेंट दी थी इंडिया के ऊपर, फिर जो ईमेल किया, जो इन्होंने ब्लंडर किया, ये सब ये इन्होंने इंटेंशनली किया था ताकि लिज ट्रस जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा प्रेशर में थी, इकोनॉमी डूब गई थी यूके की, जो इनकी करेंसी थी ये क्रैश कर रही थी, ग्रोथ बिल्कुल नेगेटिव में जाने वाली थी, तो लिज ट्रस सेंस ऑलरेडी बहुत ज़्यादा प्रेशर में थी। सुएला ब्रेवरमैन ने आप कह लीजिए आखिरी धक्का और मार दिया। और फिर जब आपकी होम सेक्रेटरी को रिजाइन करना पड़े ना, तो उसके बाद पीएम के खड़े होने के चांसेस बहुत कम बचते हैं। तो यूके में कई पॉलिटिकल कमेंटेटर कह रहे हैं कि Rishi Sunak और ब्रेवरमैन के बीच में ये एक सीक्रेट डील थी कि मिलकर लिज ट्रस की सरकार गिराएंगे, उसके बाद वापस ब्रेवरमैन को ये रीअपॉइंट कर देंगे as home secretary of UK, और यहाँ पर हुआ भी यही है। मगर प्रॉब्लम Rishi Sunak के लिए यहाँ पर यह आएगी कि इवन दो ये बार बार कह रहे हैं कि ब्रेवरमैन ने अपनी गलतियां मान ली हैं, जो भी उन्होंने गलतियां करी थी ये इन द फ्यूचर नहीं करेगी और ये अपोलोजाइज कर चुकी है, जो ब्रिटेन का आम नागरिक है वो आर पार देख पा रहा है कि यहाँ पर क्या हो रहा है, किस तरीके से नई सरकार बनी हुई है। और इवेंचुअली मैं आपको बता रहा हूँ कि सबका प्रेशर Rishi Sunak पर आज नहीं तो कल आएगा ही आएगा। और अब प्रोबेबिलिटी मैं कहूँगा काफ़ी हद तक बढ़ गई है कि शायद Rishi Sunak भी 2025 तक पीएम ना रह पाएँ, इनकी सरकार भी हो सकता है कि गिर जाए और बोरिस जॉनसन फिर से यूके के पीएम बन सकते हैं। This can very much happen. अब यहाँ पर आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ठीक है ये सब बातें अपनी जगह हैं, मगर एज इंडियंस हम सब पे इसका इम्पैक्ट क्या होगा? देखिए बिल्कुल इम्पैक्ट होगा। India UK free trade agreement मैं कहूँगा अब और ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। आपको याद होगा जब ब्रेवरमैन ने कमेंट्स की थी इंडिया के ऊपर, इंडियंस के ऊपर और दंगों के ऊपर, उसके बाद भारत सरकार इतनी गुस्सा हो गई थी कि यूके के कई रिपोर्टर्स ने रिपोर्ट किया कि इंडिया खुद ये एफटीए शायद आगे ना बढ़ाए यूके के साथ। तो अब सिंस ब्रेवरमैन वापस आ चुकी हैं, और याद रखिएगा देखो ब्रेवरमैन की पॉलिटिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है एंटी इमिग्रेशन। ये काफ़ी बार कह चुकी है कि मेरा सपना है कि यूके में जो इमिग्रेंट्स ओवर स्टे कर रहे हैं ना, उनको प्लेन से वापस भेजा जाए। यूके तो आप कह लीजिए बहुत ज़्यादा ये फोकस करती है इस एस्पेक्ट पर कि बाहर के लोग यूके में नहीं आने चाहिए। हालांकि मैं वैसे एक बात बताऊं आपको, आप सोच कर देखिए तो ये सारा जो ये ब्रेग्जिट से लेकर अब तक हुआ है अपने आप में कॉमेडी है। ब्रेग्जिट यूके ने किया था, यूरोपियन यूनियन से यूके बाहर निकला था, क्योंकि ये चाहते थे कि बाहर के लोग यूके में ना आए, जो यूरोपियन यूनियन के इमिग्रेशन वाले रूल है ना ये यूके पे लागू ना हो जाए। मगर अंत में हुआ क्या, घूम फिर के ब्रेवरमैन और सुनाक आज के समय यूके की सरकार चला रहे हैं। अपने आप में बहुत बड़ी आयरनी है। मगर मैं आपको ये बता दूं कि ये दोनों नेता बहुत ज़्यादा कड़ा स्टांस रखेंगे इमिग्रेशन को लेकर और इंडियंस को देखिए वीज़ा चाहिए। हम लोग चाहते हैं कि यूके में जाकर हमारे लोग काम करें, विदेशी मुद्रा कमाए, रेमिटेंसेस कमाए, वापस इंडिया में लेकर आए। तो सिंस सुएला ब्रेवरमैन वापस पावर में आ चुकी हैं और Rishi Sunak भी ज़्यादा इमिग्रेशन के फेवर में बात करते नहीं हैं, तो मेरे हिसाब से इंडिया यूके की ट्रेड डील होना अब काफ़ी मुश्किल लग रहा है, at least for the time being. और अभी वैसे ब्रेवरमैन की कंट्रोवर्सी थमेगी भी नहीं। यूके में जो ऑपोजिशन पार्टीज हैं वो कह रही है कि प्रोब कराओ, जांच पड़ताल कराओ कि ब्रेवरमैन वापस कैसे यूके की मिनिस्टर बन गई, हाउ इज दिस पॉसिबल, क्या हुआ है, क्या यहाँ पर डील हुई है पीएम के बीच में, ब्रेवरमैन के बीच में। तो अभी देखिए मैं जनरली कहूँगा कि Rishi Sunak ने खुद को बहुत ज़्यादा प्रेशर में डाल दिया है और अब आने वाला समय उनके लिए काफ़ी टेस्टिंग होगा। जो ये आप कह लीजिए इनके परफेक्ट तीन चार महीने हो सकते थे being the new prime minister of UK, ये इन्होंने फेंक दिए हैं एक गलत मूव चल के। और ये वैसे एक न्यूज़ एंड डेवलपमेंट है, यूके में अभी भी पॉलिटिकल स्थिरता नहीं आई है। जी हाँ, अभी भी पॉलिटिकल स्थिरता नहीं आई है इस देश के साथ, और भी अभी काफ़ी सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो अपडेटेड वीडियोस मैं इन द फ्यूचर लाता रहूंगा। For the time being this is the end of this video. Thank you for listening and as always God bless you all.